इंटरेस्टिंग क्वेश्चन, इंपॉर्टेंट है, ध्यान से देखना। इजी है, मतलब ये वैसा वाला है कि अच्छा ऐसे करते थे, फर्स्ट टाइम सुनना पड़ सकता है, बाकी कुछ नहीं है। एक चीज ये हमेशा ध्यान रखना कि शेयर्स और डिबेंचर्स में ना एंट्रीज में बहुत ज्यादा सिमिलैरिटीज हैं। जहाँ बैंक टू शेयर एप्लीकेशन होता है वहाँ हम यहाँ पे क्या लिखते हैं?
Bank to debentures application.
Correct, bank to debenture application. फिर share application to share capital की जगह या debenture application to X percent debentures. तो अगर अभी तक हमने जितने भी क्वेश्चन करे सब में लमसम अमाउंट आ रहा था, अगर स्टेजेस होते तो जो रूल्स वहाँ पे अप्लाई होते थे वही रूल्स यहाँ पे अप्लाई करेंगे। एप्लीकेशन, अलॉटमेंट, कॉल्स। तो एप्लीकेशन और अलॉटमेंट में सबसे बड़ा डिफरेंस क्या होता था? एप्लीकेशन में पहले पैसे आते थे फिर कैपिटल में ट्रांसफर होते थे।
Yes sir.
तो यहाँ पे भी एप्लीकेशन में पहले आस-, पह-, पहले पैसे आएँगे फिर डिबेंचर्स में ट्रांसफर होंगे। बाकी सारे स्टेजेस में पहले ड्यू की एंट्री होती है फिर बैंक की एंट्री होती है।
Yes sir.
तो ध्यान से देखना बेटा, question number 36, Care Cosmetics Limited issued 50,000 9% debentures. तो ये 50,000 नंबर ऑफ डिबेंचर्स है, तो ये बड़ा ध्यान से पढ़ना। कभी लिखा होगा रुपीज 50,000 डिबेंचर्स, कभी लिखा होगा 50,000 डिबेंचर्स। तो कुछ students कहते हैं सर हमें कैसे पता चलेगा कि कब नंबर ऑफ डिबेंचर्स गिवन है और कब गिवन नहीं है? क्वेश्चन पढ़ के। तो यहाँ पे कहीं रुपीज 50,000 लिखा है,
No sir.
यहाँ लिखा है 50,000 डिबेंचर्स, तो ये आपको number of debentures already given है, इसके हिसाब से आप कैलकुलेट कर लोगे। तो पचास हजार नौ परसेंट डिबेंचर्स हैं, 10 rupees each on 1 April 2020, redeemable at a premium of 10% after whatever year. उससे मेरे को कोई लेना देना नहीं क्योंकि मुझे तो अभी इशू की एंट्री पास करनी है। पॉइंट, इशू के बारे में कुछ मेंशन नहीं करा कि पार पे है, प्रीमियम पे है, डिस्काउंट पे है, रिडेम्पशन के प्रीमियम के बारे में मेंशन है, तो ऑब्वियस सी बात है कि इशूड एट पार रहे होंगे। अभी तक कोई डाउट?
No sir.
अब 10 रुपए का डिबेंचर है, according to the terms of issue 4 is payable on application and the balance on allotment. अगर 10 रुपए का डिबेंचर है, एप्लीकेशन पे कितने? 4 रुपए, एप्लीकेशन पे कितने? 4 रुपए, अलॉटमेंट पे कितने? 6 रुपए। ये क्लियर है?
Yes sir.
तो जो भी एडजस्टमेंट हम करते हैं वो अलॉटमेंट के स्टेज पे करते हैं, क्योंकि अलॉटमेंट के स्टेज पे जाके फाइनल होता है कि हम कितने डिबेंचर्स अलॉट करने वाले हैं। तो पहली entry bank account debited to debenture application. कितने पैसे आए? 50,000 into 4, 2 lakh rupees. Bank account debited to debenture application. Bank account debited to debenture application. Okay, next entry, debenture application debited to 9% debentures. Bank to debenture application, debenture application to X percent debentures. पहली स्टेज हो गया एप्लीकेशन। दूसरा अलॉटमेंट में पहले ड्यू की एंट्री, तो debenture allotment account debited, debenture allotment to 9% debentures. Okay, six six five सा 3 लाख डिबेंचर्स। अब ध्यान से देखना, debentures issued at par, redeemable at premium, yes और नो?
Yes sir.
तो जब आपने डिबेंचर्स अलॉट करे तो आपको पता था कि आगे जाके आपका नुकसान होने वाला है,
Yes sir.
तो यहाँ पे आप अलॉटमेंट की एंट्री के साथ प्रोविजनिंग करोगे। प्रीमियम के बारे में अगर हमने शेयर्स में सीखा था कि अगर प्रीमियम के बारे में कुछ मेंशन नहीं है तो प्रीमियम कौन से स्टेज पे एडजस्ट करते थे?
Sir allotment.
Allotment.
क्योंकि अलॉटमेंट फर्स्ट टाइम होता था कि जब हमें पता चलेगा कि हम एक्चुअली कितने शेयर्स अलॉट करने वाले हैं। सेम रूल यहाँ भी एप्लीकेबल होता है कि जो भी प्रोविजनिंग करनी है, जो भी प्रोविजनिंग करनी है कि अगर बाई चांस कुछ मेंशन नहीं है, डिस्काउंट होता है इशू पे, प्रीमियम होता है इशू पे, तो वो अलॉटमेंट के साथ है। उसके अलावा जो रिडेम्पशन के टर्म्स की प्रोविजनिंग है ना, issue of debentures from the point of view of redemption, तो रिडेम्पशन की भी हमें कुछ प्रोविजनिंग करनी पड़ती है, तो वो भी अगर मल्टीपल स्टेजेस हैं तो कौन से स्टेज पे करते हैं? अलॉटमेंट पे। तो अलॉटमेंट के टाइम हम क्या लाइबिलिटी एडिशनल दिखाएँगे? Premium on redemption of debentures.
कितना प्रीमियम है? प्रीमियम है, पूरी फेस वैल्यू कितनी है? 5 लाख रुपए। ये तो पार्ट्स में है ना, 2 लाख 3 लाख, बट डिबेंचर तो 10 रुपए का है और 50,000 डिबेंचर मतलब 5 लाख। रिडेम्पशन का प्रीमियम कितना हो गया? 50,000। ये क्लियर है सबको? यस और नो? अरे
Yes sir.
Yes sir.
ठीक है, उसकी वजह से लॉस हुआ 50,000 का, तो ये एंट्री हो जाएगी। प्रीमियम 5 लाख का 10%। क्लियर है डाउट आपका 36 क्वेश्चन अभिषेक?
Yes sir.
अच्छा क्वेश्चन था, इंपॉर्टेंट था।